मदर ने वो थप्पड़ पड़ते हुए देखे तो मैं बिलीव करो मैं गया था जब वापस, तब भी मेरे माँ गाल में ऐसे कि मतलब सब एक सीन के लिए अगर आदमी ये इतना सीरियस है तो ये लीडिंग कैरेक्टर डिजर्व करता है।
हम्म। हाँ।
अपने देश में सब्जेक्टों की कमी नहीं, पूरी दुनिया एक तरफ, भारत के सब्जेक्ट एक तरफ। फिजी में हर जगह वो होर्डिंग लगे थे कि छोटा डॉन इन टाउन, ये लाइन थी ऐसे। कहीं न कहीं मिनिएचर के रूप में ये कैरेक्टर जिंदा है।
लेकिन आपकी मम्मी को ये सीन पसंद नहीं आया था, उसके पीछे की कहानी क्या है?
मैं अपनी माँ को प्यार से अम्मा बोलता हूँ और आज तक मैंने अपनी माँ से कभी भी शुद्ध हिंदी में भी बात नहीं की कभी।
ओके।
मैं जब उनसे मिलता हूँ तो सिर्फ उनकी बातों में रम जाता हूँ। नौरंगी लाल का सीन था, क्योंकि घर में उस समय पूरे गांव ने इकट्ठा करके टीवी मंगवा के और वो सीरियल शुरू हुआ। उसमें जो मेरा ड्रीम था वो था दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे, तो जिसमें हमारा जो बॉस शेट्टी है वो इनको अमरीश पुरी दिखता है।
हम्म।
तो अमरीश पुरी जी जो Shahrukh Khan साहब को लगातार दस बारह जो फाइट मारते हैं दिलवाले दुल्हनिया में लास्ट में, वो, वो वाला ड्रीम था।
ओके। राइट। ओके।
और पहला एपिसोड था, उसी को रिलीज किया था। और वो एक, एक दिन तो शायद वो बत्ती चली गई या पता नहीं कुछ हुआ उस समय, तो वो देख ही नहीं पाए थे। लेकिन एक दिन क्रिकेट आने लगा तो नहीं देख पाए। जब एक दिन देखा तो ये एपिसोड देखा और मदर ने वो थप्पड़ पड़ते हुए देखे, तो मैं बिलीव करो मैं गया था जब वापस, तब भी मेरे माँ गाल में ऐसे कि मतलब सब, क्योंकि उन कोई भी दुनिया की माँ अपने बेटे को पिटते हुए देखना नहीं चाहती है।
हम्म। हाँ।
तो बोले कि हम तो बेटा देख नहीं पाए, वो पहले तो ठीक चल रहा था, वो अचानक पीटने लगे तो हम निकल गए। तो मतलब, और फिर एक दिन पाए कि सब लोग बोलते हैं आपको हर फिल्म में पिट, पिटवा क्यों देते हैं सब? तो मैंने कहा कि कोई नहीं पीटता है मुझे, एंटरटेन मनोरंजन है।
हम्म।
और इसमें मान के चलो दो थप्पड़ जितने लग गए तो डायरेक्टर प्रोड्यूसर को ये लगता है कि ये फिल्म सुपर हिट है। वाकई जिस, जिस फिल्म में पीटा वो फिल्म सुपर हिट हुई।
यस।
<laughs> तो अब तो खैर, अ, उनको पता है कि, लेकिन एक गांव के परिवार के लिए जहां फट्टा टाकी ढंग से उपलब्ध ना हो और वहां पे ये उनको, अ, विश्वास दिलाना कि ये रियलिटी नहीं है, ये रील है, मुश्किल है।
देखती है। जी। हम्म। तो आपने दिलवाले की बात की, तो आपकी इसके बाद वाली फिल्म वो कल हो ना हो का एक सीन जो Shahrukh Khan के साथ, you know entering into Dharma movie, but वो, वो सीन भी एक बहुत ही अपने आप की उसकी एक डिफरेंट फॉलोइंग है, बहुत ही क्यूट टाइप का कैरेक्टर था।
हाँ। हाँ।
हाउ वाज इट वर्किंग? मैंने सुना था शाहरुख ने आपसे बहुत सारी रिहर्सल्स करवाई थी इस एक सीन के लिए।
देखिए, जो अभी हम बहुत जल्दी बोल देते हैं कि एक लड़का मुझसे आया, ये लगभग दस साल पहले की बात है, जब दस बारह मतलब टू थाउजेंड टेन ट्वेल्व, और अचानक बोलता है कि मैं ना एक बार मौका मिला ना तो भाई साहब शाहरुख भाई बैठ जाएंगे।
अच्छा।
और मैं वो बैठा, मैंने कहा उठ उठ, तो वो अचानक खड़ा हो गया, बोला ऐसे सॉरी भैया है। तो मैंने कहा कि मैंने तुझे क्यों खड़ा किया पता है? जो आदमी 25 साल से घर घर बैठा हुआ है उसको तू बिठाने दोबारा चक्कर में है, तुझे खड़ा होने की जरूरत है।
हम्म।
ये एक ऐसा लेजेंडरी actor अपने देश में जो जिन्होंने negative roles, positive roles, comedy, और कल हो ना हो में मेरा गेस्ट अपीयरेंस था।
राइट।
हालांकि मैं उस समय मैं माधुरी दीक्षित बनना चाहती हूँ, मैं लीड कर रहा था। मुझे यश साहब ने उनके और ये निखिल आडवाणी उसके डायरेक्टर थे, उन्होंने उनसे कहा था कि आप चाहो तो ये सीन मना कर सकते हो, क्योंकि एक फिल्म में आप लीड कर रहे हो, ये इसमें ये बारह लाइनें हैं, वो आपने क्राफ्ट देखा है सीन का शायद।
हम्म। राइट।
ये सीन मैंने कोई लाइन बोली, उधर सैफ ने मतलब रिएक्ट किया, फिर प्रीति ने रिएक्ट किया, फिर उधर शाहरुख जी ने रिएक्ट, तो इस तरीके से ये क्राफ्ट वाला सीन था। लेकिन उन्होंने, मैं कहीं बाहर शूटिंग कर रहा था, दस पंद्रह दिन मेरा वेट किया और मैं गया, जितनी लाइनें मैंने पढ़ी थी उतनी ही लाइनें शूट हुई और बिलीव करिए उतनी ही लाइनें रखी गई। और इस बीच में ये न्यूयॉर्क में शूटिंग चल रही थी, लगभग छः सात दिन मैं वहाँ था, तो हमारा एक सीन था, बाकी सब कंटिन्यूटी में थे। तो मुझे, मैं अकेले में प्रैक्टिस कर रहा था, क्योंकि मुझे ये लगा कि बाकी तो सब कंटिन्यूटी के सब के एक दूसरे को actor नहीं, एक दूसरे के कैरेक्टर से सब वाकिफ है।
हम्म।
मैं अभी सबको समझने की कोशिश कर रहा था कि ये पापा जी क्या कर रहे हैं, ये दस बारह एक्टरों का एक जमावाड़ा था, और मैं पीछे जाके अगर मैं एक लाइन बोलता था तो शाहरुख भाई अगर हॉल में होते तो वहां से जवाब देते थे। वो जेस्चर जो था कि he is a leading guy, एक सीन के लिए अगर आदमी ये इतना सीरियस है तो ये लीडिंग कैरेक्टर डिजर्व करता है। एक्चुअली वहां से मेरी इनकी अंतरंगता बहुत बढ़ गई, एक दूसरे का रिस्पेक्ट दस गुना ज्यादा हो गया कि हमने भी बीस रिहर्सल किए होंगे, क्योंकि कोई एक शब्द भी इम्प्रोवाइज नहीं कर सकते आप।
हम्म।
और शाहरुख भाई ने भी बीस रिहर्सल में बीसों बार मतलब उन्होंने रिस्पॉन्स रिस्पॉन्ड दिया। वो एक अभिनेता जो अभिनेता होते हैं अंदर से, वो इस चीज़ को बहुत, इसको शब्दों में नहीं बताया जा सकता। फिर हमने एक फिल्म की आ, क्या नाम, पहेली, पहेली में दो सीन थे, और जब जब मिले तो बोले कुछ लंबे लंबे रोल के लिए करना है।
पहेली। जी।
शाहरुख भाई ने भी कई बार बोला, मेरी भी इच्छा, लेकिन संयोग चार पांच फिल्में की, भूतनाथ में हमने की, हम लोग साथ में नहीं थे।
Yes.
बिल्लू बार्बर की हम लोग एक फिल्म में थे लेकिन साथ में नहीं थे। लेकिन अंदर की बात है कि सच हम लोग एक दूसरे का बहुत रिस्पेक्ट करते हैं और मुझे मालूम है कि जिस पोजीशन पे उन्होंने अपना मुकाम मतलब तीन तीन शेड के साथ लेके आए हैं, आई थिंक जितनी ताली बजाओ उतनी कम है।
So we'll manifest out here कि अब नेक्स्ट फिल्म में खान साहब के साथ full long fledge full fledge role होना ही चाहिए।
हाँ, जिसमें पसीना निकले, मजा आए।
हाँ, मजा आएगा।
मतलब अभी राजपाल को कुछ साबित करने के लिए नहीं है कि हम आशीर्वाद प्राप्त अभिनेता हैं।
<laughs> हम्म,
अब इच्छा ये है कि अभिनेताओं को तो ठीक है, लेकिन राइटरों को ज़रूर बड़ी बोलते ना एक हेल्दी कंपटीशन में चुनौती देना चाहता हूं कि कोई तो ऐसा रोल लिखो जिसमें हमें सरप्राइज मिल जाए कि यार ये रोल नहीं किया तो कुछ नहीं किया।
मजा आ जाए।
मतलब और मैं अपने bollywood के सब राइटरों से ये रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि 2023 से पहले, कोरोना से पहले, कोरोना के बाद की ज़िंदगी, मतलब बहुत सारे राइटर जो रियल कंटेंट ओटीटी के माध्यम से बहुत सारी चीज़ों से निकल रहा है, आई थिंक कतई करेक्ट टाइम है कि अपने भारत में 36 स्टेटों में कम से कम हजारों साल पुराने ऐसी ऐसी गाथाएं हैं जो शायद वर्ल्ड के सामने रख दो तो वर्ल्ड मतलब एक बार नहीं तीन तीन बार देखे तब तो वो गाथा समझ पाए और देखने की इच्छा करे।
हम्म। Of course.
अपने देश में सब्जेक्टों की कमी नहीं, पूरी दुनिया एक तरफ, भारत के सब्जेक्ट एक तरफ, लेकिन हमें अपने सब्जेक्टों पे कॉन्फिडेंस कम होता है, इसलिए हमेशा मिक्सचर हो जाता है और उसमें नंबर अच्छे मिलते मिलते रह जाते हैं। और जिन जिन लोगों ने नंबर की चिंता नहीं की, कंटेंट की चिंता की, उन पूरे विश्व से नंबर मिले।
ऑफ कोर्स। वैसे ही एक actor अमित जी, अमिताभ बच्चन, हम किसी से कम नहीं में तो छोटा सीन था, लेकिन वक्त का जो सीन, जो आपका कैरेक्टर था जो, और वो हर चीज़ में भूल जाते हैं, बहुत ही सटल डिफरेंट किस्म की ये comedy थी। यहाँ पे ना तो डायलॉग्स थे, लेकिन लोगों को हंसी आ रही थी, पूरे रिएक्शंस ही थे सिर्फ और सिर्फ। How was that experience with Bachchan साहब?
Very nice, I was very happy. Vipul भाई से मैंने बोला, मैंने कहा कि आपने ये रोल कि कहाँ hungama, बिल्कुल फिजिकल, कहाँ चुप चुप ये अपन ढोल या माला माल बिकली,
जी, हम्म,
वैसे जहाँ पे फिजिकली सारे कैरेक्टर अपना अपीयरेंस दे रहे हैं, तो मैं विपुल भाई से बोला आपने कैसे सोचा कि मैं इतने इतने पोकर फेस में इतने प्यार से इसको हैंडल कर पाऊंगा? तो उन्होंने कहा नहीं नहीं, हम थिएटर के, विपुल भाई थिएटर के थे। तो उन्होंने, और मुझे जेन्युइन खुशी हुई कि एक एक ऐसा कैरेक्टर कि अगर वो आपने वक्त नहीं देखा होता तो hungama तक मेरी ज़िंदगी थी, लेकिन hungama ने जितना इम्प्रेस किया वक्त ने अपनी जगह, ढोल ने अपनी जगह, चुप चुप के अपनी जगह, जंगल ने अपनी जगह, अभी अपूर्वा ने अपनी जगह।
हम्म, यस, बट बच्चन साहब, you know again because we all love his comic timing, उनका रिएक्शन क्या था जब वक्त में काम कर रहे थे?
बच्चन साहब के साथ में पहला सीन था हम किसी से कम नहीं।
जी। <laughs>
ये तो इस समय तक तो हम बड़के भैया बोलने लगे थे, प्यार से बड़के भैया, गोविंदा भैया को मझले भैया बोलते थे, और वो, और हम उनसे कहते थे आप हमें जो नाम से पुकारो, चुटके भैया भी बोल सकते हो, जो भी आपको लगे।
हाँ। <laughs>
लेकिन देखिए बच्चन साहब के बारे में सिर्फ एक बात बोलूं कि जब मैंने पहली बार काम किया, होराइजन होटल में एक सीन था, उस दिन मुझे बुखार भी था, डेविड साहब ने मुझे वो सीन दिया था कि वो 16 फिल्मों में एक सीन वो भी था, एक फिल्म वो भी थी।
हम्म। अच्छा।
और जब बच्चन साहब ने हमारे साथ रिहर्सल किया और रिहर्सल करने के बाद में उन्होंने ऐसे, वो एक शॉट है जिसमें अरे तुम्हें तो बुखार है, तो वो जेन्युइन रियल बुखार था।
हम्म। ओह।
वो डेविड साहब, क्योंकि मैं लेटा हुआ था, अचानक बोले कि एक सीन है राजपाल, और मैं चोर मचाए शोर कर रहा था, बॉबी साहब और मैं, उसमें जो है बच्चन साहब ने जो हमारे साथ रिहर्सल किया तो मुझे ऐसा लगा कि हम 20 साल से एक दूसरे के साथ काम कर रहे हैं। और कभी भी उनके साथ जब जब काम, चाहे भूतनाथ हो चाहे ये हो, और बाबुल भी एक फिल्म की थी, 5-6 फिल्में करने का सौभाग्य मिला, लेकिन फिल्मों के साथ साथ वो डिसिप्लिन की एक किताब है, वो सिस्टम की एक किताब है, वो संस्कारों की एक किताब है, वो व्यवहार की एक किताब है।
राइट।
आज मैंने उनके जीवन में जितना उनके साथ अभिनय करके सीखा, उससे ज़्यादा ऑब्जर्व करके सीखा।
हम्म। बहुत बड़ी बात।
और बच्चन साहब जैसे लेजेंड भी बहुत छोटा नाम है कि पूरा विश्व बच्चन साहब जैसा जो है बनना चाहता था। जब हम छोटे थे बच्चन साहब की दीवार से लेके, और जब जब बच्चन साहब, चाहे दीवार हो, चाहे बागवा हो, चाहे जंजीर हो, चाहे एक फिल्म हो, जो बताएं 100 फिल्म से ज़्यादा लीड भूमिकाओं की फिल्में हैं, लेकिन दुनिया में बहुत कम ब्लेस्ड लोग होते हैं, जैसे लॉरेंस ओलिवियर से लेके अगर डस्टिन हॉफमैन से, मार्लन ब्रांडो से लेके अपन एक पिछले 100 साल के हर दशक के एक्टरों की बात करें ब्रदर, तो आई थिंक पूरे विश्व के 10 एक्टरों में अगर एक नाम लेना पड़े तो उन 10 एक्टरों में एक बच्चन साहब भी हैं जो हमेशा सिनेमा के लिए जाने जाएंगे।
वाह। तो ये केमिस्ट्री की जो आपने बात की, एक और actor है जिनके साथ की chemistry we all love and that is Akshay Kumar. और अगेन वो मीम वाला चीज, वो 25 लाख वाली स्कीम, ओ गॉड, उस सीन में जो आपके एक एक रिएक्शंस है, एक्सप्रेशंस है, ये इस जो जो पागलपन है। <laughs> How was that?
हम आज भी इतने अच्छे दोस्त हैं।
हम्म।
जब मिलते हैं, अभी हम लोग वेलकम टू द जंगल कर रहे हैं साथ में, तो मिले तो एक दूसरे को, तो मैं तुरंत बोला पाजी बहुत दिन से मिले नहीं, मुझे ना मेरा मुगदल थोड़ा सा ठीक करवाना है पोजीशन। <laughs> तो तुरंत इधर शूटिंग चल रही, इधर अच्छे भाई जो है मेरी पोजीशन कि तू यहाँ पे कंसंट्रेट किया कर जब मुगदल चलाते हैं।
Oh.
तो आई थिंक उनके साथ में अभिनेता जैसा कोई व्यवहार ही नहीं है। इतने देसी हैं दोनों अंदर से, और इतना उनकी दो चार चीजें ऐसी हैं जो वाकई हर अभिनेता को लेना चाहिए। सोने में डिसिप्लिन, सुबह सुबह मतलब दुनिया छूट जाए, मजाल है कि या आपकी एक्सरसाइज छूट जाए। सात बजे की शूटिंग है तो पौने सात बजे पहुंच जाना। तो आई थिंक, और जब तक वो शॉट ना हो जाए तब तक कि होता ना कि आदमी, अरे मुझे बीस साल हो गए काम करते हुए या मुझे पच्चीस साल हो गए काम करते हुए, आदमी थोड़ा आलसी हो जाता है कि मैंने किया हुआ है। लेकिन मैंने बीस साल पहले और उसके बाद अभी जब काम कर रहे हैं तो बीस सालों में मैंने कोई भी दिन ऐसा नहीं देखा कि हर शॉट में मेहनत करता हुआ बंदा ना दिखे। और वही मुझे पसंद है कि हंसते रहो, एक दूसरे से चुटकुलेबाजी करते रहो और चुटकुलेबाजी करते करते अपने डायलॉग याद कर लो और कब एक दूसरे से बोलो तो तभी ऐसे सीन बनते हैं।
वाओ।
<laughs>
बट कैसा लगता है सर जब आपके लोग आज भी जाके इस पे रील्स बनाते हैं? आई एम श्योर आप जो फैमिली फंक्शंस में भी जाते होंगे तो लोग आके बोलते हैं सर एक रील बना देते, मैं अक्षय बन जाता हूँ, आप राजपाल वाला री सीन कर दीजिए।
बहुत सारे लोगों ने कहा, लेकिन वो मैं मना कर देता हूँ कि ऐसा मुझे खुद ही लगता है कि अपने चावल दाल खाए थे और वो थोड़े छोड़ दिए और फिर दोबारा जो है वो थाली आ गई कि आओ जाओ थोड़े चावल खा लो।
ओके।
तो मुझे ऐसा फील होता है, तो मैं बोलता हूँ कि इसको आप लोग बनाओ, मेरे साथ मत करो, क्योंकि मैं ये ऑलरेडी अगर करना भी चाहूँ तो अब नहीं कर पाऊंगा।
हम्म।
तो उस कैरेक्टर के साथ नाइंसाफ़ी ना हो जाए, क्योंकि वो कैरेक्टर का देश काल वातावरण, उस समय की सिचुएशन, उस समय का मूड और आज दस साल बाद का मूड, दोनों में फ़र्क है। तो अभी अगर करने जाऊंगा ये तो हो सकता है उसकी भी गरिमा कम हो जाए, इसलिए उसको नहीं करता हूँ। बाकी मीम्स तो सब हर अभिनेता को अच्छे लगते ही हैं। और मुझे एक दिन परेश भाई के साथ बैठे थे, ड्रीम गर्ल टू शायद हम लोग कर रहे थे, तो बोले कि यार अच्छा है पिछले दस साल से सोशल मीडिया बहुत ज़्यादा ऊपर आई है और अपन सोशल मीडिया से पहले के इस्टेब्लिश लोग हैं और सोशल अपने लोगों के चेहरों की वजह से सोशल मीडिया को भी फ़ायदा हो रहा है और खूब हुआ है।
हम्म।
कुछ लोग ऐसा कर लेते हैं कुछ लोग वो मीम जो हैं, कभी-कभी मेरे कंधे पे बंदूक रख के कुछ लाइनें उल्टी सीधी लिख देते हैं, वो 1-2% जो दुरुपयोग होता है चेहरे का वो छोड़ दो, अदरवाइज़ बच्चे से लेके बूढ़े तक सबको मीम अच्छे लग रहे हैं, हर उम्र को अच्छे लग रहे हैं।
वो तो हाँ।
और यही मेरा सपना था कि मैं किचन के लिए काम करना चाहता हूँ, बच्चे बूढ़े नौजवान सबको मनोरंजन एक समान।
वाह! बट जो आपने ये बात की कि जो भी चीज़ करो उसमें you know वो एक लेवल होना चाहिए, पॉजिटिविटी है, रिस्पेक्ट वाला चीज़ हो है। बहुत सारे कैरेक्टर्स जो ऐसे होते हैं comedy में करने जाते हैं तब एक थोड़ी सी वो फाइन लाइन होती है वो निकल जाती है।
निकल जाती है।
लेकिन आपने एक ऐसा रोल एक और किया था जो था छोटा डॉन का इन पार्टनर।
हम्म।
You know अगर आज अगर किसी को किसी ने अगर फिल्म नहीं देखी है तो हम अगर उस रोल की बात करें तो बोले अच्छा वो वापस स्पूफ किया होगा, मस्ती की होगी, स्टुपिडिटी होगी, बट उसमें एक अलग ही आपने एक चीज कर दी, आपकी एक ऑडियंस बन गई, वो एक आपका वो कैरेक्टर आपका कैरेक्टर बन गया। How was that experience?
Very nice. मैंने एक बार एक शो में चर्चा की थी कि 3 सीन थे शायद,
जी हाँ। एंट्री सीन।
और डेविड साहब बोले कि राजपाल तू देख, तुझे मतलब सब लोग छोटा डॉन बुलाएंगे। <laughs> ठीक है, मैंने कहा सर, लेकिन मैं सच में ब- फिजी गया था, मैंने फिल्में तो बहुत की थी, लेकिन फिजी में हर जगह वो होर्डिंग लगे थे कि छोटा डॉन इन टाउन, ये लाइन थी ऐसे।
हम्म।
तो मैंने कहा कि ये तो बिल्कुल अ, सही लाइन है। तो इसलिए मैं छोटे कैरेक्टर और बड़े कैरेक्टर को क्यों प्यार करने लगा, और अपने आने वाले दोस्तों से भी ये शेयर करते हैं, करना चाहता हूं कि जब कोई आपको बोले कि ये रोल मत चुनना, तो आप उससे पलट के पूछ लेना कि तू है कौन चुनने वाला।
हम्म।
जो रोल मिले उसमें बेस्ट करना, तो जो बेस्ट सोच रहे उसका इंतजार खत्म होता है।
हम्म।
लेकिन मैं ये रोल करूंगा, ये रोल नहीं करूंगा, तो मुझे ऐसा लगता है कि एक बिगिनर के लिए मतलब चुनाव नहीं, लोग चुनाव कर सकें वो तब तक के लिए आपको अखाड़े में हर रोल के लिए ट्राई करना चाहिए था। आई थिंक छोटा डॉन भी मेरी यही कोशिश थी कि बिल्कुल बिगिनर बच्चे की तरह किया था, और उसका जैसा डेविड साहब ने बताया था वैसा ही उन्होंने बैकग्राउंड भी, और एक पैरोडी, पैरोडी या बोलते हैं ना कि पैरोडी सॉन्ग होते हैं ना, तो उ- हाँ इसको बोल सकते हैं वो रोल।
स्पूफिंग। बट वो गांगुली वाला डायलॉग जो है, वो आपका था?
नहीं नहीं, वो लिखा हुआ था, राइटर साहब का था।
अच्छा।
मैं लाइनें बहुत कम इम्प्रोवाइज करता हूँ, ये मैं राज की बात बताता हूँ।
ओके।
लोगों को लगता है कि मैंने लाइनें बहुत इम्प्रोवाइज की। देखिए सिनेमा और थिएटर में एक फ़र्क है सर।
एक अभिनेता जब लाइनें इम्प्रोवाइज करने लगता है तो उसका कैरेक्टर से दिमाग हट जाता है। अगर कोई डायरेक्टर आपको बोलता है कि यहाँ पे ये यहाँ से वहाँ तक जाने की यहाँ पे एक लाइन इम्प्रोवाइज कर, तो बिल्कुल अवसर की तलाश में रहो कि जैसे मुझे आज़ादी मिली एक लाइन, तो मेंटली फिजिकली कतई तैयार रहो कि धप से एक लाइन बोलूँगा।
हम्म।
और जब अगर नहीं कि यहीं वहाँ तक जाना है, तो आई थिंक जितना आप according to director interpretation follow करोगे डायरेक्टर का, उतना ही आप एडिट कम होगे।
लेकिन एक आपकी एक और क्वालिटी है, that is readiness to do anything, you know. और इसलिए मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि bhool bhulaiya अगेन एक ऐसी फिल्म थी जो गेटअप जो आपका था, ये गेटअप देखते से ही हंसी आ जाती, जैसे तरह आपका रिएक्शन था किसी का भी हो। और ये जब पोस्टर पे भी आया, जब फिल्म के ट्रेलर पे भी आया, automatically without even single dialogue अगर एक आप हंसा सकते हो एक सिर्फ गेटअप से, वो बहुत बड़ी बात हो जाती है।
एक्चुअली इसको भी एक इंसिडेंट माने कि जब हम चार्ली चैपलिन साहब के जब इंस्टीट्यूट में थे तो आपने उनका एक गेटअप देखा है, और जो गेटअप ने उस गेटअप ने पूरी दुनिया की हर कॉस्ट्यूम को चुनौती दे दी।
हम्म। राइट।
एक टोपी, एक कोट, एक स्टिक, एक पैंट, एक जूता, और सब उल्टा सीधा।
हाँ।
लेकिन वो गेटअप जो है वो ही उनकी यूएसपी बन गया पूरे विश्व की। आज भी बचपन में जब अपन होते हैं तो उनके ही जो कार्टून बने, कार्टून में भी उनके फोटोग्राफ देखते हैं।
यस, चार्ली, हाँ, हाँ।
मैं अंदर अंदर बहुत कि एक कैरेक्टर ऐसा भी मिले जो मेरे भी जो है उसका कार्टून बने।
अच्छा।
और उसका पता नहीं था, लेकिन विश्वास करिए इसके भी चार सीन ही थे, bhool bhulaiya के कैरेक्टर है कि जिसको किसी ने भी, सबने अप्रिशिएट करके, और आज भी ये मीम के रूप में या कैरिकेचर के रूप में, कहीं न कहीं मिनिएचर के रूप में ये कैरेक्टर जिंदा है। तो इस बात की खुशी। अब तो bhool bhulaiya 3 भी बन रही, 3 का कैरेक्टर और खतरनाक।
ओह!
<laughs>
But sir art of comedy, you know, जो ये इसी से मैं आगे इसको कैरी फॉरवर्ड करूंगा कि एक, एक वक्त था जब महमूद साहब comedy करते थे और पोस्टर पे उनके फेस होता था, तो जो मेरे यू नो अंकल आंटीज है वो कहते थे कि हम सिर्फ महमूद साहब को देखते थे, सोचते थे महमूद है ना पिक्चर में, comedy तो होने वाली है, चलो चलते हैं, फिल्म बात की बात है।
जी।
सेम थिंग उसके बाद देखा गया था जॉनी लीवर साहब के साथ, थोड़ा बहुत कादर खान साहब के साथ, और एक आपके साथ भी हुआ है, क्योंकि आपने भले फिल्मों में दो सीन किए होंगे, तीन, लेकिन पोस्टर पे यू ऑलवेज बीन देयर और आज तक रह रहे हो।
जी। जी। ये ऑडियंस की कृपा है, क्योंकि ये इसका सारा श्रेय ऑडियंस और मतलब माता पिता, 100% गुरुजी और ईश्वर। लेकिन एक चीज़ पक्का है जो मैंने, मेरा भी ड्रीम था कि पहले बोलते थे कि महमूद साहब हैं तो comedy तो पक्का होना, क्योंकि उस समय का देशकाल वातावरण, उन कंडीशन में जो फिल्में 15-16 बना के चले गए, आई थिंक वो किसी अभिनेता के बस की बात है नहीं।
हम्म। राइट। राइट।
जो 15-16 लोगों की एक टीम थी जिसमें दिलीप साहब से लेके सुनील दत्त साहब से लेके किशोर दा से लेके और चाहे पड़ोसन ले लो, चाहे प्यार किए जा चलती के नाम गाड़ी, कितनी फिल्में थी अलग अलग। 2023 में मुझे खुशी इस बात की है कि Rajpal Yadav अगर फिल्म में है तो एंटरटेनमेंट तो होगा ही।
जी।
मैं सिर्फ इसमें ये चीज़ कि एंटरटेनमेंट कभी-कभी सीरियस एंटरटेनमेंट और कभी-कभी कॉमिक एंटरटेनमेंट। मैं सिर्फ इसमें एक शब्द अपना ये जोड़ता हूँ कि उस समय कॉमिक माहौल, क्योंकि हम लोग सब पारसी थिएटर से है, बहुत अच्छा कि पहले रात भर जो तमाशा होता था वो तीन घंटे में बदल गया।
हम्म।
गाने बजाने भी चाहिए, अभिनय भी चाहिए, comedy भी चाहिए। तो वो आई थिंक comedy जो है आफ्टर 2000 अब एंटरटेनमेंट के रूप में इस्टेब्लिश हो चुकी है। तो मैं चाहता हूँ कि कोशिश करूँगा कि जिस भी फिल्म में रहूँ एंटरटेनमेंट तो भरपूर हो, तभी हर अभिनेता का मतलब है, हर अभिनेता एंटरटेनर है। और जिस फिल्म में ना हो उसके लिए भी दुआ करूँ कि ये भी खूब सफल हो ताकि मुझे इंस्पिरेशन मिले।
बट जिन फिल्मों में आपने मुख्य भूमिका निभाई है, मैं चार फिल्मों की नाम लूंगा। मैं मिसेस माधुरी, मैं माधुरी दीक्षित बनना चाहती हूँ, मैं मेरी पत्नी और वो, अंडर ट्रायल एंड अर्थ, चारों फिल्में डिफरेंट रोल्स।
जी।
तो ये चारों फिल्में बहुत ही प्रोग्रेसिव सिनेमा रही है, ये कोई कन्वेंशनल फिल्में नहीं रही है। अगेन कभी भी चारों की चारों फिल्में, क्या कहेंगे sir?
Thank you so much. आप हमारा वो काम दिखा रहे हो जो एक्चुअली हमारा रिकॉग्नाइज ही नहीं है। उस समय ये फिल्म की थी जब चुप चुप के जैसी फिल्म कर रहा था, जब अभिनेता बोलता है ना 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 अभी मैं छूंगा नहीं, एक अचानक स्टोरी आ गई कि वो बोलता है कि तीन बेटियों के रेपिस्ट बाप की कहानी है।
Right.
तो मैंने तो पहले डांट दिया, मैंने कहा ये कोई कहानी है, ये बीमारी है कि कहानी है? तो बोले नहीं नहीं एंड तो सुन लीजिए। मैं कभी भी रेपिस्ट का रोल मुझे आ जाए तो मैं उसको नहीं, मैंने एक नहीं दसों फिल्में मना की। और अगर मुझे रेप करना अपूर्वा में ही पड़ता मैं फिल्म मना कर देता, क्योंकि जो रेपिस्ट है वो कैरेक्टर कैसे हो सकता है? वो तो वो तो कहीं वो तो उसको तो उसका हट गया ना, वो तो बीमार है ना, वो उसको कैरेक्टर करके क्या दिखाना चाहते हैं हम?
राइट।
लेकिन जब हमने कहानी का बोले एंड सुन लो, तो ये बंदा बिल्कुल निर्दोष था और ये आज भी किसी गुजरात की किसी जंगल कोई टूटी फूटी मस्जिद में चला गया है और इसने अपने वो जेल सुपरिटेंडेंट साहब को बोला कि मुझे जेल के पिछले दरवाजे से निकाल दीजिए, दुनिया से मिलना नहीं चाहता और ऐसी जगह मुझे मतलब जाइए जहाँ पे इंसान ना हो।
ओ
क्योंकि उसको एक महीना पब्लिक ने मारा, फिर मतलब वो ये पुलिस वाले गए तो मतलब अब ऐसा बंदा है जिसकी वाइफ ने उसके साथ काफ़ी एक्चुअली उसका बहुत वो किया था और बेटियाँ वाइफ की उसमें और एक बच्चा जी बंदा जो है जरी के कारखाने में काम करता है और एकदम मोबाइल की दुनिया शुरू हुई, इसकी दुनिया शुरू हुई, सब खर्चे वाली दुनिया शुरू हो गई थी और उसमें ये कैसे परिवार लपेटे में आया। तो फिर जब जेल गया तो कैदी जब मिल जाते तो कैदी इसको पीटने लगते थे, क्योंकि ये ऐसी अनहोनी घटना है जो कोई तो मैंने उनको बोला था ये रोल मैं करूँगा और मैं जब ये रोल करने के मेरे हाथ पैर कांप गए थे, बिलीव करिए, क्योंकि जहाँ पे इतनी अच्छी एंटरटेनमेंट वाली अब जहाँ चुप चुप के जैसी सोलह actor हैं और राजपाल पे मतलब एक जिम्मेदारी भरा करेक्टर, वहाँ पे इस तरीके इस, इस फिल्म में हमें पैसा भी नहीं मिला।
हम्म। ओह!
मैंने कोई एक रुपया मुझे नहीं मिला इस फिल्म से, इसके डायरेक्टर गवाह है। मैंने कभी डिमांड भी नहीं की इस, इसके लिए। और हमने कहा कि आपने, मैंने उनसे पूछा कि आपको लगता है मैं ये कर पाऊंगा? बोले आप कर पाओगे राजपाल। मैंने कहा मैं डन डन करता हूँ, क्योंकि ये देखिए दुनिया में बाप भी सब अच्छे नहीं होते, माँ भी सब अच्छे नहीं होते। एक परसेंट दो परसेंट निकालो तो बाप बाप होता है, माँ माँ होती है, और उनसे अच्छा कोई नहीं होता है <laughs> अपने बच्चों के लिए।
बट आपकी फैमिली की फेवरेट फ़िल्में कौन-सी रही है?
मुझे लगता है कि मेरी फैमिली की मैं सबसे मतलब घर की मुर्गी दाल बराबर है।
हाँ, बट फिर भी <laughs> बच्चे आके पूछे कि ये पापा की ये फेवरेट है, वाइफ की फेवरेट फ़िल्म कौन-सी?
कई बार तो ऐसा हुआ कि फिल्म का प्रीमियर देखने मतलब स्क्रीन देखने गए, बड़े excitement में वाइफ को साथ में लिए चले गए, लौट के आए तो गाड़ी में बैठे तो बड़ा चुपचाप जिंदगी चल रही थी। मैंने कहा कुछ ठीक ठाक है? तो बोले डू यू थिंक ऐसी फिल्में आपको करनी चाहिए?
हाँ। ओह गॉड!
फिर मैंने कहा यार ये तो डांट पड़ गई।
हाँ।
आधे घंटे बाद मैं बोला यार तेंदुलकर साहब ने यार मतलब साढ़े तीन सौ मैच खेले तो दस बारह में तो जीरो पे भी आउट हुए, ठीक है ना।
हाँ।
तो आप ये समझ लो मैं जीरो पे आउट हो गया। लेकिन कुछ फिल्में ऐसी जिनका इतना सच्चा और अच्छा अप्रिसिएशन मिला तो आई थिंक घर वाले आपके सबसे अच्छे निंदक होते हैं, और जिसमें बीवी की तारीफ मिली वो पूरी दुनिया में हर बंदे की तारीफ तारीफ मिली।
यस। सेंचुरी।
बहुत कम फिल्मों की तारीफ मिली।
कौन-सी थी?
एक ढोल थी, बोले यार ये कैरेक्टर मतलब क्योंकि she knows मी कि मैं रियल लाइफ में किस, मैं सबसे नीरस सबसे गंभीर इंसान हूँ, लेकिन वो ढोल का कि किस तरीके का कि कंपटीशन में इनको भी प्यार करना है, या माला माल वीकली जो आपने ऑफ कोर्स वक्त और hungama और जंगल, तो जंगल जंगल से ही हम एक्चुअली हमारी शादी जंगल के फोटो से हुई है।
हुँ। यस। ओह! <laughs> अच्छा।
वो वहाँ पे गए थे तो उन्होंने पिताजी ने राधा के पूछा कि कौन लड़का है, तो बोले जंगल का लड़का है।
हुँ।
तो उनको उन्होंने जंगल तब देखी नहीं थी, तो वह इससे शादी करोगे तो <laughs> ठीक है। लेकिन फिर जब उनसे मिले तो उन्होंने देखा नहीं नहीं ठीक है, इनोसेंट है, ठीक ठाक है। मतलब मैं हमेशा कैरेक्टर से दोस्ती तब तक रखता हूं जब तक मैं उसको जी ना लूं।
हम्म। ओके।
एक बार जैसे कैरेक्टर का हमसे बोला डायरेक्टर ने कि your dubbing is over, dubbing में कैरेक्टर दोबारा करना पड़ता है याद, डबिंग ओवर हुई, फिर उसके बाद रीडब कुछ हो जाता है, डायरेक्टर साहब को ये लाइन पसंद नहीं आई, ये लाइन पसंद नहीं आई, वो हो गया।
hmm.
उन्होंने कहा कि अब राजपाल भाई अपन प्रमोशन मिलेंगे। उसके बाद में सांप की चुक्कल की तरह उसी दिन उस कैरेक्टर को निकाल के स्टूडियो में छोड़ देता हूं ताकि नए कैरेक्टर को थोड़ा सा जी सके।
हम्म। बट आज हम थोड़े से उन कैरेक्टरों को दोबारा जीते, थोड़ा थोड़ा, ज्यादा नहीं।
नहीं नहीं, सब हृदय के बहुत करीब है हर कैरेक्टर।
हाँ, तो मैं आपको एक डायलॉग देता हूँ, कोई सुपर हिट डायलॉग आप चूज कीजिए। इतने सारे आपने कैरेक्टर्स किए हैं, ढोल का हो सकता है, hungama का हो सकता है, छोटा डॉन हो सकता है, चुप चुप के होते हैं, उसके अंदाज में उसे अगर बोलने की, तो ऑफकोर्स फर्स्ट वन इज बड़े बड़े देशों में छोटी छोटी बातें होती रहती है।
जी। जी। बड़े बड़े देशों में छोटी छोटी बातें होती रहती।
ओके, तारीख पे तारीख।
तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख पे तारीख।
नहीं। ओके, मोगैम्बो खुश हुआ।
मोगैम्बो खुश हुआ, क्या बात है।
uh, आता मा... <laughs> आता माझी सटकली।
अरे ता माझी सटकली।
के कितने आदमी थे?
कितने आदमी थे? वो दो और तुम तीन। तुम्हारी।
बाप रे। ओके, हम जहां खड़े रहते हैं लाइन वहीं से शुरू है।
हाँ, ये मेरी फेवरेट लाइन है और ये लाइन मैं साथ में लेके चलता हूँ, इसलिए हमेशा आगे खड़े होने की कोशिश करता हूँ। और लोगों को पिछले बचपन में टीचरों ने सबसे आगे खड़ा किया हाइट का कॉम्बिनेशन बिठाने के लिए। और जीवन में अब जो राजपाल हैं वो आदत टीचरों ने डलवाई, पहले भले ही गुस्सा आता हो या क्या है, लेकिन उनको सबको धन्यवाद देता हूँ कि अब ये लाइन बोली किसने है, वो तो बहुत ही महान, दुनिया के महान सभी सैल्यूट करते हैं, लेकिन हमारे जीवन में लाइन हमने हैपनिंग भी होते हुए देखी है कि राजपाल जहाँ खड़े होते हैं लाइन उसके पीछे बनती है।
वो क्या बात है, वाह। जा सिमरन जा, जी ले अपनी जिंदगी।
जा।
प्लीज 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 कंटिन्यू।
बड़ा बड़ा दयनीय बाप की कहानी होती है ये कि मतलब चाहे रियल लाइफ हो और चाहे वो रील हो, क्योंकि मैं उन सब पिता पेरेंट्स जो है ना, कि ये हर बाप की कहानी है कि वो उसको ऐसा लगता है कि हमारी बेटी बेस्ट ज़िंदगी जिए, बेस्ट ज़िंदगी जिए और तकलीफ कोई ना हो। कैथारसिस चाहे कैसे भी हो, कभी बाप राजी नहीं, कभी माँ राजी नहीं, कभी, लेकिन हर माँ बाप ये चाहता है कि बेटी जहाँ रहे वहाँ सुखी रहे।
हम्म।
तो जा जा सिमरन जा और जी ले अपनी जिंदगी।
वाओ वाओ, आप पुरुष नहीं महापुरुष है।
<laughs> ये नहीं बोली जाएगी। आप पुरुष नहीं महापुरुष है।
ओके।
इसका मीनिंग कुछ दूसरा भी है।
जी।
ठीक है कि इंटरनल मीनिंग वो जिस लहजे में बोला कि आप पुरुष नहीं है, महापुरुष हैं आप। आप पुरुष थोड़ी हैं, महापुरुष। तो,
ओके।
तो ये लाइन का ब्यूटीफुल मीनिंग है। मतलब एक बड़ी अच्छी आपको ऐसे पुरुष नहीं महापुरुष हैं।
हाँ।
एक फिल्म अपने चुप चुप के में जब मैं बोलता हूँ कि मालिक, तो वो परेश भाई बोलते हैं कि मैं तेरा दुख सह लूंगा बांडिया,
हम्म। हाँ।
कि मैं अपने मालिक के बगैर जिंदा नहीं, ऐसा कुछ डायलॉग था ना वो। हुँ? तो वो वो बोलता है कि नहीं मैं तेरा बिछड़ने का दुख सह लूंगा बांडिया, तो ऐसे देखता है मालिक। तो उसमें भी प्रियन जी ने कहा बोलना मालिक है, अंदर मीनिंग ऐसा निकला कि मालिक।
हम्म। आप पुरुष
तो वैसा ही है, आप पुरुष नहीं है।
मालिक है। ओके, बहुत सारे, लेकिन लास्टली पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त।
पिक्चर अभी बाकी है दोस्त, ये सबसे ये बहुत बेहतरीन डायलॉग बोला कि जिस पिक्चर को आप पिक्चर कहते हो तो वो पिक्चर बिल्कुल खाली है दोस्त, देखते देखते जाओ, पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त।
जी।
अच्छा लगा ब्रदर दीपक भाई, वेरी नाइस इंटरव्यू, इंटरव्यू जैसा नहीं।
चलो सर।
Thank you, thank you so much, आपने हमें बुलाया और बहुत सच में जो अपना radio nasha, मुझे लगता है कि नशा बहुत तरीके के होते हैं, लेकिन ब्रदर दिव्या साहब एक बात मान के चलो आप कि जो रेडियो का नशा है वो सबसे बड़ा नशा है। वो दुनिया में जितने भी बच्चे से लेके बूढ़े तक, अगर नशा जिसको रेडियो का लगा, वो रात में 11 बजे भी विविध भारती फौजी भाइयों के लिए सुन के ही सोता था। और इतने इतने प्लेटफॉर्म बदल गए, हजारों प्लेटफॉर्म आ गए, लेकिन रेडियो का नशा न कभी कम हुआ है, न जीवन में कभी कम होगा। गॉड ब्लेस यू ऑल. आपके टाइटल के लिए radio, radio Nasha the best nasha. Thank you, thank you, thank you.
Radio Nasha.